हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका आपके अपने ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पे, जहाँ पे हम आपके साइंस के टॉपिक्स पढ़ते हैं। तो हमारा चैप्टर चल रहा है Fibre to Fabric. इसके अंदर हम Silk Moth के बारे में बात कर रहे थे। देखिए आज का टॉपिक, आज का टॉपिक है From cocoon to silk, कि Cocoon को Silk में कैसे बदला जाता है। For obtaining silk, moths are reared and their cocoons are collected to get silk threads. तो Silk प्राप्त करने के लिए मोथ को पाला जाता है, M O T H S moths. तो ये Silk Moth होते हैं, Silk के कीड़े, रेशम के कीड़े। रियर का मतलब होता है इनको पालना। तो इनको पाला जाता है और इनके Cocoon कलेक्ट कर लिए जाते हैं। Cocoon क्या होते हैं? जो Silk के कीड़े होते हैं, ये क्या करते हैं, ये मलबरी के लीव्स खा के अपने मुंह में से एक तार सी निकालते हैं और उससे अपने चारों तरफ एक छोटा सा घोंसला बना लेते हैं, जिसे Cocoon कहते हैं। तो उन Cocoon से ही हमें Silk प्राप्त होती है। Rearing silk worm. A female silk moth laying hundreds of eggs at a time, figure 3.10a। तो फिगर 3.10a के अंदर दिखाया गया है, एक फीमेल Silk Moth जो होती है वो कई सौ अंडे देती है एक ही बार में। The eggs are stored carefully on strips of cloth और paper and sold to silk worm farmer. तो इन अंडों को अच्छे से स्टोर कर लिया जाता है कपड़े के ऊपर और इनको फार्मर को बेच दिया जाता है जो Silk को पालते हैं। The farmers keep eggs under hygienic conditions and under suitable conditions of temperature and humidity. तो ये जो किसान होते हैं जो सेरीकल्चर का काम करते हैं, मतलब Silk Moth को पालते हैं और उनसे Silk प्राप्त करते हैं, ये क्या करते हैं, keep eggs under hygienic condition. ये अंडों को साफ सुथरी और हाइजीनिक जगह पे रखते हैं जहाँ पे बैक्टीरिया वायरस से वो बचे रहते हैं। And under suitable conditions of temperature and humidity, और उनको सही तापमान और ह्यूमिडिटी पे रखते हैं। ह्यूमिडिटी के बारे में आप सब जानते ही होंगे बच्चों, आजकल का जो मौसम है उसके अंदर ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है। ऐसी ह्यूमिडिटी में कूलर भी इतनी ज़्यादा ठंडी हवा नहीं देते, क्योंकि हवा के अंदर पहले से ही वाटर वेपर्स बहुत ज़्यादा होते हैं, जिस वजह से इवेपोरेशन कम हो जाता है। आगे देखिए, the eggs are warmed to a suitable temperature for the larvae to hatch from eggs. तो इन अंडों को उस टेम्परेचर पे गर्म किया जाता है जिस पे लार्वा इनमें से निकल जाते हैं। This is done when mulberry trees figure 3.10b। तो फिगर 3.10b के अंदर आपको एक ट्री दिखाई दे रहा है, ये है mulberry tree. Bears a fresh crop of leaves. तो मलबरी ट्री जिसके ऊपर काफ़ी अच्छे लीव्स आ रखे होते हैं, ये लीफ दिखाई दे रहा है मलबरी का इस फिगर के अंदर। The larvae called caterpillars और silk worm eat day and night and increase enormously in size. तो ये जो लार्वा जिनको कैटरपिलर कहते हैं या सिल्क वॉर्म कहते हैं, ये दिन रात क्या खाते हैं, मलबरी के पत्तों को खाते हैं और साइज में बड़े होते जाते हैं। फिगर थ्री पॉइंट डी के अंदर आपको कोकून्स भी दिखाए गए हैं जो ये जो सिल्क वॉर्म होते हैं इनके द्वारा बनाए जाते हैं। The larvae are kept in clean bamboo trays. तो इनको बांस की ट्रे के अंदर रखा जाता है along with freshly chopped mulberry leaves, और इनमें मलबरी के पत्तों को चॉप करके मतलब काट के डाल दिया जाता है। After 25 to 30 days the caterpillars stop eating and move to a tiny chamber of bamboo in the tray to spin cocoons. Figure 3.10d। तो फिगर 3.10d के अंदर आप देख सकते हो ये जो कोकून्स बनाए हुए हैं इन्होंने क्या करते हैं, 25 से 30 दिनों के अंदर ये कैटरपिलर खाना बंद कर देते हैं और ये बैम्बू के अंदर जो छोटे-छोटे चैम्बर, छोटे-छोटे होल्स बना रखे होते हैं उनके अंदर ये चले जाते हैं ताकि वहाँ पे ये Cocoon बना सके। स्मॉल रैक्स और twigs may be provided in the tray to which cocoons get attached. तो छोटे-छोटे खाने दिए जाते हैं, डंडी भी दी जाती है जिससे कि ये इनको अटैच कर सके Cocoon को। The caterpillar और silk worm spins the cocoon inside which develops the silk moth. तो कैटरपिलर या सिल्क वॉर्म क्या करते हैं, Cocoon को बनाते हैं जिसके अंदर इनकी डेवलपमेंट होती है और ये बड़े होकर सिल्क मोथ बन जाते हैं इन Cocoon के अंदर। प्रोसेसिंग सिल्क, अब सिल्क की प्रोसेसिंग की जाती है। A pile of cocoons is used for obtaining silk fibres. तो सिल्क फाइबर प्राप्त करने के लिए सिल्क के Cocoon का एक ढेर इस्तेमाल किया जाता है। The cocoons are kept under the sun और बॉइल्ड और एक्सपोज टू स्टीम। तो इन कोकून्स को या तो धूप में सुखाया जाता है या उबाला जाता है या इनको भाप दी जाती है। The silk fibres separated out, तो सिल्क फाइबर अलग हो जाते हैं।
Paheli wants to know if the cotton thread and silk thread are spun and woven in the same manner. Paheli जानना चाहती है कि क्या कॉटन थ्रेड और Silk थ्रेड एक ही तरह से स्पन किया जाता है, काता जाता है। The process of taking out threads from the cocoon for use as silk is called reeling the silk. तो Cocoon से Silk के थ्रेड निकालने का जो तरीका होता है, इस प्रोसेस को कहते हैं reeling the silk. Reeling is done in special machines. तो रीलिंग जो है खास तरह की मशीनों की मदद से की जाती है। Which unwind the threads और फाइबर्स ऑफ Silk. तो ये क्या करती है, ये अनवाइंड कर देती है Silk Fibre को Cocoon में से, क्योंकि Cocoon में क्या होता है, Silk का धागा अच्छी तरह से लिपटा होता है, क्योंकि सिल्क वॉर्म ने क्या किया था, Silk Fibre जो निकाला था उसको अच्छी तरह से लपेट दिया था अपने चारों तरफ, जिससे कि ये Cocoon बने थे। तो इसके अंदर जैसे गोला होता है उनका, इस तरह से धागा आपस में लिपटा होता है। तो उस थ्रेड को अलग करने के लिए इसको मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है। Silk fibres are then spun. तो Silk Fibre को फिर स्पन कर लिया जाता है, जैसे कि चरखे से जो है रुई काटते थे पहले टाइमों में, उसी तरह से इसको फाइबर्स को घुमा के इसका एक धागा बना लिया जाता है इनटू Silk थ्रेड्स। तो Silk Fibre को स्पन करके काट के इससे Silk थ्रेड बन जाते हैं, which are woven into silk cloth by weavers. तो वीवर्स क्या होते हैं, कपड़ा बुनने वाले, तो वो धागों का इस्तेमाल करके कपड़ा बुन देते हैं। तो इस तरह से बच्चों Silk की पूरी यात्रा आपने देखी, किस तरह से Silk का कपड़ा तैयार किया जाता है। तो ये टॉपिक आपने अच्छे से पढ़ने हैं, इनको मेमोराइज करना है, इनको बार-बार सुन के देखना है ताकि आपको कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। तो आज हम यहीं तक करेंगे। तो बच्चों मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then good bye and take care.